Hello everyone, I am Nagyendra and welcome you back to my YouTube channel, Pro2Uadab. आपको Python के programs run कराने हैं, लेकिन आपके पास computer नहीं है, laptop नहीं है. No need to worry, because Pyroid 3 एक मात्र सल्यूशन है, जिसका यूज करके आप Python के programs, जो के system पे run होते हैं, वो आपके mobile platform पे भी run करेंगे. तो आज हम क्या देखने वाले हैं, Pyroid 3 को install कैसे करते हैं, और mobile phone में Python के programs को कैसे run कराते हैं. इसके साथ हम additional software को module PIP को install करके भी check करेंगे, ताकि सारे Python के program जो system पे run होते हैं, वो आपके mobile platform पे भी run करें. So, see the video till last and do enjoy the video. The very first step is to open Play Store. जैसे आप Play Store open करेंगे, वहाँ Pyroid 3 टाइप करेंगे आप, उसके बाद list में जो सबसे पहला option आएगा, उस पे आप click करेंगे, और install option पे click कर देंगे. जब तक ये install होगा, तब तक मैं आपको बता दो कि ये Pyroid 3, IDE for Python जो आप download कर रहे हैं, इसके size approximately 48 MB है. आप वही बाला file download करेंगे, rest, Pyroid 3 के साथ आपको supported file install करने होंगे, वह जब भी install हो जाएगा तब उसको आप install करेंगे. क्यों install करेंगे? क्योंकि Pyroid 3 के साथ कुछ plugins होते हैं, उस plugins में कुछ PIP file को install करने पड़ते हैं, ताकि आपके system में जो program run करें, वो program आपके android phone पे भी run कर सकें. So, आप देख रहे हैं कि Pyroid 3 complete हो चुका है, installation process complete हो चुका है, अब ये install होगा, it will take few seconds only, हम open पे click करते हैं, जैसी open पे click करेंगे, कुछ second में ये file आपका install हो जाएगा, और Pyroid 3 आपके mobile phone पे on हो जाएगा, open हो जाएगा, ताकि आप उस पे programming कर सको, ये देखिए, अब आपका interface जो है, वो open हो चुका है, अब हम जो 3 dot, 3 line दिये होए new के बगल में, वहाँ पे click करेंगे, और वहाँ से PIP वाले option पे click करेंगे, PIP पे जैसे आप click करेंगे, वहाँ पे आपके options मिल जाएंगे, आपको जाना है quick install के option पे, वहाँ आप देखेंगे कि बहुत सारे फाइल premium only पे लिखा हुआ है, वो आपका chargeable है और बहुत सारे चीज़े install लिखे हुए है, यहाँ पे आपको क्या करना है, जो important फाइल आपको need है, वो आप install कर लेंगे, नहीं है, लेकिन उसको install करने से यह फायदा होगा, कि आपको जो भी program run करने है, उसके supported files अगर यहाँ पे available होंगे, तो आप easily सारे programs को अपने Android phone पे भी कर पाएंगे, otherwise hope so यह program run करें या फिर ना भी करें, ठीक है, यह Pyroid repository plugin बहुत जल्दी ही आप install हो जाएगा, इंस्टाल होने के बाद हम देखेंगे Pyroid 3 में कुछ programs को run कराके भी चेक करेंगे, आपको समझ में अच्छे से आ जाए, कि Pyroid 3 में programs run कैसे होते हैं, दो-तिन प्रोग्राम हम रंद कराके अभी चेक कर लेते हैं, यह फाइल थोड़ा समय लगेगा, इंस्टाल हो रहा है, एस सुन एस यह इंस्टाल हो जाए, वी वी वाचिंग की और भी कौन से PIP ऐसे होते हैं, जो इक इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप जो भी आपको लाइबरी फाइल इंस्टाल करने हैं, वो आप अपने एकवाडिंग इंस्टाल कर सकते हैं, वह आप अप्शन में अवेलेबल है, अदरवाइस आप स़च करके भी उसको इंस्टाल एस पर नीडेड कर सकते हैं, लेट सी, हमारा लगीन रिप्रोजेट्री एप्रोक्सिमेट्री इंस्टाल हो चुका है, अब हम क्या करते हैं, इसको उपन पर क्लिक करते हैं, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जैसे हम उपन पर क्लिक करेंगे, यह जो हमने इंस्टाल कर रखा था, वहाँ पर चीज़े आ गई है, और अब जो भी इंस्टाल करना है आपको, यहाँ पर क्लिक करके इंस्टाल कर सकते हैं, मैं एक और इंस्टाल कर लेता हूँ, नमपाय पर क्लिक किया, अब मैं इंस्टाल पर जैसे ही क्लिक करूँगा, खुछ सेकेंड के अंदर यह इंस्टाल हो जाएंगे, इं सारे लिस्टेट है जो आपको ज़रूरत पड़े तो आप इंस्टाल कर लेजिएगा फाइन लेट्स गो बैक एडिटर पर चलते हैं यह मैं बैक किया यहां पर आप देख रहे हैं कि लाइन नंबर के साब डेटा अवेलेबल हो गया है यहां पर आपको जो भी टाइप करेंगे उसको एक्सक्यूट कराना हुगा मैंने लिखा A is equal to value assign कर देते हैं A is equal to 5 on second line B is equal to whatever value you want to assign जो भी value आपको assign करना आप assign कर सकते हैं मैंने 19 assign कर दिया C is equal to दोनों को sum कर देते हैं A plus B now what will happen the value of A and B will be added and it will store on C अब उसको हम print करते हैं print अब उसको C को मैंने क्या कर दिया अब रंद करने के लिए yellow color का option है उसको मैंने क्लिक किया you can see the output is on the screen 24 दोनों value sum हो गया और यह value as output आपको show हो रहा है अगर आपको special keys की जरूरत है तो जो triple dot available है वहाँ पे click करके आप special keys को ला सकते हैं let's see some other program कुछ और प्रगाम रंद करा के check कर लेते हैं for example a की value 5 है और b की value 19 है अगर मुझे square print करना हो a और b का तो what i have to do is मैं print कर लेता हूं और within a bracket what i have to do is a को square करना है तो let me write a into a comma b का भी square करना है then i have to write b into b b into b अब एक सार execute भी हो जाएगा let's run the program जैसे मैं रंग कराता हूं you can see 5 का square 25 is being printed and 361 the square of 19 is also printed दो program मैंने check कर लिया let's see some of the program based on print function यह numerical based programs यह numerical based programs थे let's see some other program अगर मैं print function का use करता हूं you know that what is the use of print function print क्या करता है आपके output screen पे message display करता है whatever you will be passing within a double quote so double quote में आप message pass कर सकते है whatever message you want to pass here I am writing hello how are you एक line भी आप run करा सकते है let me write one more line print कर लेता हूं you can see that कि कौन से कौन से functions यहाँ पर execute हो रहें बिना कोई भी library file import किये हुए अगर आपको आगे जैसे की file handling के programs होते है math का function यूज करना होता है तो आपको import करना पड़ेगा now see let run the program जैसे ही मैं आप इसको save भी कर सकते है program को let me show you कि कैसे save किया जाता है मैंने save पे click किया उसके बाद आपको एक folder assign कर लीजिएगा ताकि आपको सारा program एक जगा store हो तो आपको folder या तो नया create कर लीजिएगा और उसको folder को select कर लीजिएगा हम क्या करते हैं एक नया folder create कर लेते हैं उसका name मैं sign कर देते हम new folder को erase करके उसका नाम हम python लिख देते हैं ताकि हमारे सारे files एक जगा store उसके बाद जो फाइल आपने बनाया है उसको सलेक्ट कर लीजिएगा ताकि वो सलेक्ट हो जाएगा और सारे फाइल आपके जो भी आप पाइटन में बनाएंगे एक जगह कहीं सोर होगा मैं आपको बता तो कि पाइटन की फाइल जब भी आप सेफ करेंगे तो उसका extension.py दे जाए होंगे if you feel any of the difficulties just do comment and if you feel that that video is beneficial for you just do like, share and subscribe this channel. That's it for today. Thank you. Bye-bye and जाएगा.